आज हम सुरू करने वाले हैं 17 दिसंबर के डेली कर इंट अफेस क्विज तो चलिए अब हम सुरू करते हैं देखे ये वीडियो आपको रोजाना साथ से आठ बजी के बीच में मिल जाया करती है क्योंकि ये साथ से आठ बजी के बीच में अपलोड हो जाती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और से जरूर करेगा अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो इस रेड बटन पर क्लिक करके मारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए अब हम सुरू करते हैं आज का कोशन आप डुदे है पहले तो मैंने कल आपसे कुछ कोशन पूछे थे उसके बारे में डिसकोस करती हूँ आप सबी लेरनर्स का अंप सब के सपोर्ट सका अंड मैक्सिमम के आंसर साही थे और जिनों ने पूरे आंसर नहीं दिये तो कुछ कुछ कोशिंस के आंसर दिये, तो आपके अफ़र्ट बहुत अच्छ है, बठा आप कोसिस करिए कि आप 4 कोशिंस के आंसर दे पाए, उससे क्या हो, कमाल लीजे आपको जिसके आंसर नहीं भी आते हैं, उससे आप सर्च करिए और फिर उसके आंसर दिजे, इससे यह कि आपको उसके वारे में नॉलेज हो जाएंगी ठीक है तो मैं आसा करूँगी कि आज मैं जो कोशन पूछ रही हूं तो आप सभी उस सारे कोशन का अंसर्स देंगे तो मैं पहले कोशन को पहले डिस्कुस कर लूँ जो कल मैंने पूछा था मैंने आपसे करेंट अफेस के पार्ट में पूछा था कि वो कौन सी पहली भारतिय टेबल टैनिस के लाड़ी बन गई है जिने ब्रेक ही उत स्टार का अवार्ड मिला है तो इनका नाम है मनी का बत्रा और मैक्सिमम के आंसर सही थे दुसरा कोशंस मैंने आपसे पूछा था कि हमने रिसेंटली ही एड्स दिवस कम बनाया है यह का 1 दिसंमर हमने सेलिब्रेट के और स्टार्टिक के पार्ट से मैंने पूछाय ya THIS पहली करते हैं कि हमारा पहला कोशन है इसे यही पता चलेगा ना कि मैं आपको जो कर इंटर्फिस पढ़ा रहे हूं उस पर आप कितना ध्यान दे रहे हो लाइक इससे आपकी रिवीजन हो जाएंगे तो देखे पहला कोशन है हमारा किसने अनुपम खेर की जगा फिल्म एंट टेलिविजन इंस्ट्यूट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष की रूप में क्या कारे भार समाला है पहला तो आप मुझे यह बताएंगे और दुसरा है कि भारत में किस राज्य के उचनायाले ने राज्य में ऑनलाइन दवाओ की बिक्री पर रोक लगा दी है यह दोनों कल के करिंट अफेर्स में जो मैंने कोशन करवाया थे न उसमें के ही कोशन है तो आप कोशिस करिए कि आप इसके आंसर्स दे पाएंगे और स्टाटिक में आप मुझे पताईए कि 9 से 9 दिवस कम मनाया जाता है तो मैं आपको हिंट दे दू कि यह दिसंबर में ही मनता है बड़ दिसंबर के कौन से डेट पे? नवरानी यह एक लोक नित्य और यह किस राज्य का लोक नित्य है आप मुझे यह बताईए ठिक है, तो चलिए अब हम स्टार्ट कर करनों पर यह जो त्नीन दिनों का हुआ था यह आपकी आंध्पदेश में हुआ है तुम्हारे ऑप्शन हो जाते हैं यह पहली बार भारत में आयोजित किया जा रहा है यह आप ध्यान रखेगा पहली बार हमारे भारत में हुआ है और चौथा यह था मतलब फूर्थ एडिश किया अंध्पदेश जो कि यह भारत में है तो यह जो चौत है यह पहली बार हमारे भारत में हुआ है और इसका उद्देश यह है न कि मान लेजे सतत्विकास के लिए स्वास्त कवरेज के लिए आवस्यक और जितने भी प्रात्मिक प्रारंबिक चिकित्स अपकरन होते है उन तक पहुचने को फिर उस पहुच को बढ़ावा देना और मापने की तरीकों को परभासित करना है और सबसे सिंपल से समझ देज़े कि यह चिकित साउप करनों तक पहुच को बढ़ावा देगा तो यह सारी चीज़े अब ध्यान रखेगा और हमारे ऑप्शन हो जाते हैं अंध्रप्रदेश नेक्स कोशिन पर हम बढ़ते हैं और यहां थोड़ा सांध्रदेश के बारे में देख सकते हो जसा कि मैंने बताया कि यह वह ग्लोबल फॉरम था मेडिकल डिवाइस पे तो यह 13 से 15 दिसमबर तक चली विशाका पटनम आंध्रदेश में और वह के बारे हमें बात की जाए तो इसका मुख्याल है जिसका है जैनेवा स्विजर लैन में और इसके महा निदेशक है टेडरोस अधानोम ठीक है और आंध्रदेश की में बात करूँ तो देखिए WHO का जो headquarter है वो जैनेवर स्विजर लेंड में है जैसे कि मैंने कहा और यहां की जो महा निदे सक्थ है न वो है टेड्रोस अधुनोम ठीक है टेड्रोस अधुनोम और हम बात कर लिए आंद्रप्रदेश की तो आंद्रप्रदेश की जो मुख्य मंत्री है वो है इन चंदरबाबु नाइडू जी वहां के गवर्नर है ईसल नरसिंगा राजधानी है अमरावती राष्टे उध्यान है स्री वेंकेटिश्व राष्टे उध्यान पापी कॉंडर राष्टे उध्यान तो ये सारी चीज़े आप ध्यान रख सकते हो ठीक है चलो नेक्स कोश ये समझ लीजे कि हमारे इंडिया का पहला रेल और ट्रांसपोर्ट यूनिवर्शिटी बनाई गई है ठीक है रेल एवन ट्रांसपोर्ट यूनिवर्शिटी बनाई गई है वहां रेल और ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड पढ़ाई की जाए और ये इंडिया का हमारा पहला है और अगर world की बात करूँ न तो यह world में तिसरा है यह पहला roots में है चीन में है और तिसरा जो है यह university हमारी भारत में अब समय आ गया है तो यह आपकी बना है गुजरात में हमारे option हुजाते है C, गुजरात देखो ये गुजरात के वडोधरा में बनाया गया है और जैसे कि मैंने कहा कि ये रूस और चीन के बाद कि भारत का पहला और विस्वी का तिसरा रेलवे विस्वी डाला है ठीक है और युनिवर्सिटी के जो कुलगुरु है वो होंगे अस्वनी लोहानी जो की रेलवे बोर्ट के चेर्मेन है और यहां BBA, BCA की पढ़ाई होगी रेलवे ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड और अब यह भी दियान रख सकते हो अगर एक्जेक्ट लोकेशन की बात करूं तो डोधिया तालुका के पिलपिला गाव में 110 एकड जमीन पर यह बनाया गया है देखें यह मिन्श्यो पावर की बात की जाए तो जैसे कि हम जानते हैं कि यहां की जो मंची है वो ऐसी स्रीयार केसिंग और यहां का जो मुक्याला है वो नहीं दिल्ली है और यह कोशन तो 30 तक 125 अरब यूनिट के बिजली की बचत होने की संभावना है ऐसा कहा जा रहा है जो करीब 100 मिलियन टन कार्वन डायोकसाइड के उत्सरजन के बराबर है तो यह सारे फायदा होने वाले हैं इसके तरद यह आप ध्यान रखेगा ऑप्शन हो जाते हैं यह विदुत मन चाल कॉन सारज-ाल-ष महिलाओ के यह उन चोतन पर पतिबनद लगाने वाला कानून का पहला राज जे बन गया है मतलब महिलाओ का यह उन सोउसन नहीं होगा पूरी तरह से वहा प्तिबनद लगा दिया गया है यह राज़ है जमू एन कस्मीर हमारे ओप्शन हो जाते है जमुयन कस्मीर के बारे में आप ध्यान दे सकते हो जो मुख्य मंत्री है महमूबा मुफ्ती जी और गवर्नर है सत्यपाल मलिक इनकी ही अध्यक्सता में यह कहा गया है कि इनोंने महिलाओ के यौन सोशन पर प्रदिपंद लगाया है और आप ध्यान दे सकते हो कि जमुकस्मीर की जुराजधानी है वो है स्री रगर नेक्स कोशन पर हम बढ़ते हैं किस देश के साथ यूरोपिय संसद ने दुनिया के सबसे बड़े मुक्त वैपार समझोते को मंजूरी दी है मुक्त वैपार समझोता फ्री ट्रेड एगरिमेंट ठीक है तो यूरोपिय संसद ने किस देश के साथ इसे किया है तो ये किया है इन्होंने जापान के साथ और इसके तहट क्या होगा कि जितने भी क्रिशी और ओद्योगी उत्पाद है न उनसे सुल खटा दिया जाएगा और सेवा छेत्र और खरीद में इससे व्रिधी होगी ये एक फरवरी 2019 से लागू होगा तो ये सारी चीज़े आप ध्यान रग सकते हो और हमारे ओप्शन होजाते हैं बी जापान यूरोपिय संग के बारे में आप देख सकते हो और यूरोपिय संसत की जो राष्टपती है इनका नाम है इन्टोनियो तजानी ये सारी चीज़े आप ध्यान रखे है ये इंपॉर्टेंट है जापान जैसे कि हमारे ओप्शन में आया है तो इसके बारे में हम जान लेते हैं किसकी राजधानी है टोकियो यहां के मुझ्जा है जापानी येन और यहां के प्धान मंत्री है सिंजो आबे तो ये सारी चीज़े आप ध्यान रखेएगा ठीक है चलो नेक्स कुश्चन है हमारा ज्यान पीट पुरुसकार से किने सम्मानित किया गया है इनका नाम है अमिताव घोस ये बहुती प्रसिद अंग्रेजी लेखक है और ज्यान पीट चैन बोर्ड ने इनका चैन किया है और देखिए इनके कुछ बहुती इंपोर्टन जो उपन्यास है पहला तो है दा ग्लास पैलेस दुसरा है दा हंगर जी है दा हंगर टाइड ये सारे इनके कुछ बहुती महान उपन्यास है इन्हें पर्मस्री और साहित अकार्डमिक पुरुसकार से भी नवाजा जा चुका है तो ये सारी चीज़े अब ध्यान रखेगा और इनका नाम में अमिताब घोस आप इस पिक्चर में देख सकते हैं ये हैं मिताम घोस और ग्यान पीट पुरुसकार जिसके हम बात कर रहे हैं ये क्यूं दिया जाता है तो देखिए ग्यान पीट पुरुसकार जो है न ये भारतिय ग्यान पीट द्वारा भारती साहितेकारों को हर साल प्रस्तुप किया जाता है जो भारती सविंधान की अनुसूची आर्ट में सूची बंद 22 भारती भासाव में से एक में लिखते हैं और जैसे कि अंग्रेजी के प्रमुख है और लेखक को दी गई ये पुरुसकार रासीस में 11 लाग रुपय होती है तो ये कुछ चीज है थी जो आपको ध्यान रिखनी है अब चलो नेक्स कोशन है हमारा अंतराश्टी चाई दिवस हमने कब मनाया तो अंतराश्टी चाई दिवस हमने अभी अभी सेलिब्रेट किया है 15 दिसंबर को आप्शन हो जाते है ए और इसके तहत ये उद्देसे हैं कि चाई उत्पादक देशों में श्रमिक औ पादकों पर वैस्विक चाई वैपार को प्रभाव के लिए सरकार और नागरिक को उसके उपर मतलब उसके प्रतिका ध्यान आकरशित करना ये इनका उद्देश से है तो ये ध्यान रखेगा कि ये उन्हें 15 दिसंबर को सेलिब्रेट किया है नेक्स है हमारा कि विजे दिवस हमने कब मनाया तो देखे विजे दिवस हमने मनाया है कल मतलब 16 दिसंबर को ये भारत में हर साल 16 दिसंबर को मनाया जाता है देखे ये पाकिस्तान से बांगलदिस की आज़ादी के लिए जो युद्द के दौरान 1971 में पाकिस्तान पर भार वन्य जियू सेवा पुर्सकार 2018 से नावाल ज़ा गया है तो अब्यारंण वन्य जियू सेवा पुर्सकार जो मिला है वो मिला है इमरान सिद्डिकी जी को यह अब ध्यान रखेगा हमारे option है C किस सहर में प्रहरी योजना लागो की गई है या सुरू की गई है प्रहरी योजना प्रहरी योजना प्रहरी तो देखें यह दिल्ली पुलिस के द्वारा सुरू की गई है तो यह दिल्ली में स्टार्ट हुई है और दिल्ली पुलिस के जो आयुक्त है न अमुले पतनायक ने दिल्ली के दक्षिन पक्षिम जीले में प्रहरी योजना को सुरू किया है जिसका उद्देश से है अप्राद को रोकना और कानून विवस्ता को बनाए रखना है तो हमारे आप्षिन हो गए ए दली याद रखेगा प्रहरी योजना दली पुलिस के द्वारे स्टार्ट की द्धान रखेगा यह हमारे दिल्ली है जो कि भारत की राजधानी है नहीं दिल्ली नेक्स कोशन है किनके द्वारा विमन चांसफॉर्मिंग इंडिया वोर्ड टुथाउजन एटीन के तीसरे संसकरन का आयोजन किया गया है तो यह किया है निती आयोग ने ओके देखिए ज इस पर आप यह ध्यान रख सकते हो कि यह जो पुरसकार है न यह पूरे भारत से जितनी भी अनुकर्णी मही लाए है उनकी कहानियों को पहचानने और उन्हें मानेता प्रदान करने के लिए स्थापित किये गया है विमन चांसफॉर्मिंग इंडिया वोर्ड टुथाउज जी है और इसका मुख्याल है जो है यह नई दिल्ली में है और इसके कारेपालक जो इसके अध्याचता करते हैं यह मोदी जी हमारे पदानमंत्री जी करते है नेक्स कोशन है राष्टी अनुसुचित जन जाती आयोग के सचियु की रूप में कौन नियुक्त हुए है तो र ध्यान रख सकते हो कि इसके जो अध्यक्ष है इसका नाम है डॉक्टर नंद कुमार तो यह आप ध्यान रखेगा देखे आप यह भी ध्यान रख सकते हैं राष्टी अनुसुचित जन जाती आयोग यह है क्या तो देखिए समिंधान या किसी अन्य कानून के तहट पुरक्षा उपायों से संबंदित सभी मामलों की ये जाच और निगरानी करता है तीक है ये आप ध्यान रखेगा इनिस इस्टी जो की राष्टी अनुसूची जन जाती आयोगे है इसका काम यही है नेक्स कोशन पर हम बढ़ते हैं राजिस्थान के राजिस्थान के नई कौन होंगे तो राजिस्थान के जो नई मुख्य मंत्री होंगे उनका नाम है असोक गहलोत हमारे ऑप्शन हो जाते हैं एसोक गहलोत और यह आप ध्यान रखेगा यह राजिस्थान के नई मुख्य मंत्री होंगे और उप मुख्य मंत्री की बात करूं तो यह सचीन पाइल अपको तो यहां ध्यान रखेगा मैंने यह पांसर ही आड कर दिया था यह कोशन के तौर पर था कि राश्टी अप्राज रिकॉर्ड वीरों के जो नितेशक है वह नियुक्त है रामपल प्रवार्टिक है और देखें यह IPS है पक्षिम बंगाल कैडर से यह हम ध्यान रखेगा IPS है इंडियन पुलिस सर्विस में यह है पक सिंबंगाल कैडर से नेक्स कोशन है हमारा 2020 चाप की मेजबानी कौन सा देश करेगा तो देखें 2020 की चाप की मेजबानी यह करने वाली है पाकिस्तान हमारे ऑप्षन है भी पाकिस्तान तो यह देखें यह थे कुछ important का इंटरफेज आज की और अगर आपकर यह वीडियो प आपको नीचे टेलिग्राम ग्रूप के लिंक में मिल जाएंगी तो थैंक यू सो मच